दूसरा सत्र है और मैं भी दूसरी बार ही आया हूँ, तो मैं कह सकता हूँ कि मैं मेहमान नहीं, आधा तिहाई सही आयोजक हूँ। और सचमुच देश भर के अलग-अलग लिटरेचर फेस्टिवल्स में जाना होता है, लेकिन ये कुछ अलग किस्म का है। शायद उसकी वजह है ये कि ये जो मालवा की धरती है उसकी वजह से शायद इसका जो स्वरूप है, इसका जो रंग रूप है, यहाँ जो मिलने बात करने का तरीका है वो एकदम अलग है। और संयोग देखिए कि इस मालवा की धरती ने पत्रकारिता को ऐसे शीर्ष पुरुष दिए हैं जहां पत्रकारिता के जो मापदंड हैं वो उनके व्यक्तित्व से तय हो जाते थे। यानी वो जो लिख देते थे, कहा जाता था कि यही इसी तरह से पत्रकारिता होनी चाहिए। नए बच्चों को कहा जाता है तो कहते हैं कि भाई आप सुनिए, पढ़िए लोगों को। अब उस मालवा की धरती में Lit Chowk में हम क्या विषय लेकर आए हैं, किसका godi media. और मैं आज ये मैंने भी शेयर किया तो एक बड़े पत्रकार हैं, उनका सुबह सुबह फोन आ गया और उन्होंने कहा कि भाई ये बहुत गलत काम कर रहे हो तुम। मैंने कहा क्या कर दिया मैंने, अभी तो कुछ किया नहीं, करना है अभी जाके। तो उन्होंने कहा कि godi media कैसे कोई कह सकता है, क्योंकि मीडिया को गोदी कहना और वो भी पत्रकारों के बीच में से, और आप लोगों ने उसको उठा लिया। तो हमने कहा हम थोड़ी ना कह रहे हैं किसका godi media, हम तो ये कह रहे हैं godi media भी हम मानेंगे या नहीं मानेंगे तो हम चर्चा करेंगे। और इसी बात का मतलब तो पत्रकारिता है, सवाल खड़ा करना, उसका जवाब पूछना। और ये अच्छी बात है कि हमारे साथ दो ऐसे लोग हैं, वर्तिका जी पत्रकारिता करके पत्रकारिता पढ़ा भी रही हैं और जेल सुधारों पर बहुत बड़ा काम इन्होंने किया, या मैं कहूं कि अपनी इन्होंने अलग कैटेगरी बना ली, कहा कि वहां लड़ाई नहीं है, उधर चल पड़ते हैं, तो वो काम बड़े अच्छे से किया। <laughs> ये ये अलग एंगल है। और जयदीप जी हैं, इसी शहर के हैं और हमारा इनका एक अलग किस्म का जुड़ाव। दूसरा ये है कि मैंने 2000 के महाकुंभ में वेब दुनिया के लिए प्रयाग में काम किया था और जयदीप जी वेब दुनिया के शुरुआती संपादक हैं। तो अब दोनों ये तो ऐसे लोगों के साथ हमें चर्चा करेंगे। और वैसे तो ये लिखा हुआ है उसमें कि हम बात करेंगे इनसे, लेकिन मैं कोई सवाल जवाब नहीं करूंगा, कुछ मेरे मन में है जो मैं बोलूंगा और उसको आप दोनों लोग आगे बढ़ाएंगे। अब जैसे ही किसका godi media आता है तो सबसे पहले तो मैं दो तीन छोटी-छोटी परिकल्पनाएं दे रहा हूं, तो और मैं चाहूंगा कि उस पर भी आप लोगों का है, शायद इस नजरिए से कभी बात नहीं हुई। गोदी क्या होता है? अब मेरे ध्यान में तो सिर्फ माँ की गोदी आती है, मेरे ध्यान में तो दुलार की गोदी आती है, मेरे ध्यान में तो वात्सल्य की गोदी आती है, मीडिया गोदी में। और अगर मीडिया गोदी में है तो बुरा कैसे हो सकता है? ये संभव है क्या? और अगर हम इसको इस तरह से परिभाषित कर रहे हैं कि मीडिया गोदी में चला गया, यानी किसी के कहे के हिसाब से सब कुछ करता है, तो इस देश में क्या किसी एक घराने, किसी एक व्यक्ति, एक उद्योगपति के चैनल खरीदने या अखबार खरीदने या बोलने भर से मीडिया गोदी में चला जाता है? क्या ऐसा संभव है क्या? इस देश की पत्रकारिता में जितने बड़े घराने हैं, हिंदुस्तान समूह बिरला जी का है, गोयनका समूह का एक्सप्रेस समूह है, जब हम बात करते हैं बेनेट कोलमैन तो टाइम्स समूह है। और ये इतने बड़े बड़े उद्योगपति हैं कि इस देश की अर्थव्यवस्था में शुरुआती सारी हिस्सेदारी नहीं की रही, तो फिर ये गोदी मीडिया क्यों नहीं हुआ? अभी जिस अंबानी अडानी की बात होती है तो रिलायंस समूह ने एक समय में धीरू भाई अंबानी जी को भी लगा कि हम मीडिया चलाएंगे, उन्होंने भी अखबार शुरू किया, पत्रिका पत्रिका शुरू, बड़ी शानदार एकदम चमकते हुए। और तो और एक अडवाणी जी थे, ये लाल कृष्ण आडवाणी जी के रिश्तेदार नहीं थे, उन्होंने एक पत्रिका शुरू की थी, फिर बीआईटीवी भी शुरू हुआ था। कई ऐसी चीजें थी, वो सब सोचते थे कि हम पैसे से मीडिया चला लेंगे, तो उस वक्त गोदी मीडिया क्यों नहीं कहा गया? अभी मैं सिर्फ संदर्भ दे रहा हूं, आप दोनों लोगों के लिए मैं छोड़ दूंगा अभी आखिरी दो लाइनें और कह के। और मैं जब इस विषय पर मुझे कहा गया कि मेरी बात करनी है, तो मैंने कहा कि इस पर कुछ चीजें तो थोड़ा सा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देखनी चाहिए। वैसे तो आपको पता ही है कि अमेजॉन के जेफ बेजोस, उनका पब्लिकेशन, या माइकल ब्लूमबर्ग उनकी टीवी, या फॉक्स न्यूज हम कहते हैं तो उनका चैनल, या पूरे हम यूएस मीडिया के जिसमें हम पढ़ते हैं वॉशिंगटन पोस्ट है, वॉल स्ट्रीट जर्नल है, न्यूयॉर्क टाइम्स है, सीएनएन है, इन सब को हम देखते हैं तो उन सब के पीछे मीडिया घराने जो है किसी न किसी उद्योगपति के हैं। क्या कभी अंतर्राष्ट्रीय मीडिया के लिए गोदी मीडिया कहा गया क्या? किसी सरोकारी पत्रकार ने आज तक इंटरनेशनल मीडिया के लिए गोदी मीडिया कहा क्या? और अभी जब मैं एक खबर देख रहा था तो न्यूयॉर्क टाइम्स में एक खबर छपती है कि कैसे जो उद्योगपति हैं, अरबपति हैं, उन्होंने कैसे मीडिया कंपनीज पर बहुत दबाव बना दिया। अभी किसमें छपा? न्यूयॉर्क टाइम्स में। लेकिन न्यूयॉर्क टाइम्स ने Mexican billionaire Carlos Slim Helu, इनका नाम जानबूझकर गायब कर दिया। क्यों गायब किया होगा? इसलिए गायब किया कि ये जो कार्लोस स्लिम है, इनकी 17% हिस्सेदारी न्यूयॉर्क टाइम्स में है। तो क्या जिसकी गोदी में रहते हैं उसका नाम नहीं लेते, बाकी सबका नाम लेकर कहते हैं गोदी मीडिया है?
देश के राष्ट्रपति भवन में एनडीटीवी को समारोह करने की इजाजत मिलती है, लेकिन हम उसको godi media नहीं कहते, हम उसको सरोकारी मीडिया कहते हैं। ये संभव है क्या? और जानबूझकर गोदी और भक्त, ये दोनों या तो भगवान की भक्ति होती है या मां की गोदी होती है या परिवार का संस्कार होता है। ऐसे शब्दों को मीडिया के साथ क्यों जोड़ दिया गया? मैंने प्रस्तावना में थोड़ा अधिक समय ले लिया, लेकिन चार पांच पॉइंट दिए हैं, तो मैं चाहूंगा कि आप लोग इस पर थोड़ा सा चर्चा आगे बढ़ाएं। जयदीप जी पहले।
बहुत धन्यवाद हर्षवर्धन जी इस प्रस्तावना के लिए। संगीता भरूका जी ने भी बहुत अच्छे शब्दों में आज की प्रस्तावना रखी और आप दोनों ने जिस तरफ इशारा किया है उसके पहले, उस विषय को शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि Lit Chowk की पूरी टीम जो इस आयोजन से जुड़ी है, बहुत मेहनत करते हैं दिन रात, और मैं भी आयोजन का ही हिस्सा हूँ, इसलिए पहले ताली बजाइए अपने लिए। मैं सबको कहता हूँ कि घर में दो या तीन शादियाँ करना और एक आयोजन करना दोनों एक बराबर है। और घर की शादी में जो रूठता है वो भी घर का फूफा ही होता है, यहाँ सारे ही फूफे होते हैं, और इतने सारे फूफों को मनाते हुए आयोजन करना, तो ये हेमंत जी, निखिल और धरा और उनके पीछे जो पूरी टीम खड़ी है, मेरा बहुत अभिनंदन स्वीकार कीजिए। इतने फूफों को संभालने वाले और जबरदस्ती इस कुल्हाड़ी पर पैर मारने वाले, पैर पे कुल्हाड़ी नहीं, इस पूरी टीम का मैं अभिनंदन करता हूं, इस्तकबाल करता हूं, वंदन करता हूं। और ऐसे जुनूनी लोग ही इस तरह के आयोजन कर सकते हैं, ऐसे जुनूनी लोग ही ये हिम्मत कर सकते हैं कि मंच पर पत्रकारों को बिठाएं और पत्रकारिता की इस कर्मस्थली मालवा की धरती इंदौर में इस विषय पर चर्चा हो कि आखिर किसकी गोदी में बैठा है मीडिया। धरा इसलिए मुस्कुरा रही हैं कि जिस दिन ये विषय तय हुआ था तभी हम चौंक गए थे और हमने, हमको मालूम था कि हम बर्रे के छत्ते में हाथ डाल रहे हैं हर्षवर्धन जी। तो आपके पास जो सोशल मीडिया पर सवाल आए हैं वो गलत नहीं है, लेकिन हम भी उसी इंदौर के वासी हैं जो सैकड़ों किलोमीटर दूर से नर्मदा लाने के लिए ऐसा जन आंदोलन करते हैं कि मुख्यमंत्री को भी झुकना पड़ता है। ये इंदौर सच्चाई की आंख से आंख मिलाना जानता है। ये मालवा की धरती है। हम विषयों को कारपेट के नीचे धकेलने की बजाय निकालकर बाहर लाते हैं और जबरदस्ती उससे कुश्ती लड़ते हैं। पहलवानों का शहर है, हिम्मत वालों का शहर है, हौसले वालों का शहर है। तो जिस विषय को लोग चर्चा करने से बचते हैं, अब आप चाहे माने या ना माने, हर घर में कॉफी टेबल पर, न्यूज रूम्स में, पर्दे के पीछे चर्चा हो रही कि यार मीडिया तो गोदी में बैठा हुआ है, मीडिया तो गोदी में बैठा हुआ है, सारा मीडिया ही गोदी है। तो एक पत्रकार के रूप में मुझे भी लगता है यार चलो यार आपस में तो हम जिसको जो कहना है, सफाई देनी है, डांटना है, समझाना है, कन्विंस करना है, कन्विंस नहीं होना है, झगड़ा करना है, व्हाट्सएप ग्रुप में रहना है, व्हाट्सएप ग्रुप से निकल जाना है, सब करते रहते हैं। लेकिन इस पर एक गंभीर विमर्श की दरकार है।
और ऐसा गंभीर विमर्श Lit Chowk के मंच से हो सकता है। इसी हिम्मत के साथ उस शाम जब हम लोग साथ में भोजन कर रहे थे, मैं निखिल दरा हम लोग बैठे थे और मैंने कहा इसी विषय पर चर्चा होनी चाहिए, इससे छुपाने से कुछ नहीं होगा। तो ये छोटी सी प्रस्तावना थी कि ये विषय मंच पर आया क्यों। वर्तिका जी और हर्षवर्धन जी आपको बताऊं, क्योंकि इसका जो प्रस्फुटन हुआ था उसका मैं साक्षी रहा हूं, तो मैंने कहा एक्सपोज कर ही देता हूं स्टिंग ऑपरेशन को। <laughs> ठीक है, आगे मैं बताता हूं कि एक पत्रकार होने के नाते जिसने यहीं पर इसी कर्मभूमि पर पत्रकारिता को स्वीकार किया, सीखा, और मैं इस पाठशाला का एक गौरवशाली विद्यार्थी हूं और सौभाग्यशाली विद्यार्थी हूं, और इसीलिए मैं इस विषय पर खुलकर चर्चा चाहता था। और मैं चाहूंगा कि आप लोग भी सवाल तैयार करते जाइए और उनको सहेज कर रखिए। हम कोशिश करेंगे कि उस पर एक ईमानदार बात हो, जितनी ईमानदारी से हो सकती है। पहली बात तो यह है कि एक पत्रकार, पत्रकारिता का विद्यार्थी होने के नाते, जो कि मैं आजन्म रहूंगा, मैं ये मानता हूं कि यह पूरा गढ़ा हुआ विमर्श है। उसको यह जुमला जरूर मिल गया है कि यह किस गोदी में बैठा हुआ मीडिया है, लेकिन मैं चूंकि डिजिटल से जल्दी जुड़ने का सौभाग्य मिला और हर्षवर्धन जी ने जैसा कहा एक थोड़ा सा तथ्यात्मक उसमें त्रुटि है, मैं उसका सुधार कर दूं। मैं वेब दुनिया की शुरुआती यात्रा का सहभागी जरूर हूं, लेकिन मैं शुरुआती संपादक नहीं हूं। उसके शुरुआती संपादक प्रकाश हिंदुस्तानी जी हैं, जो अभी यहीं कहीं होंगे भी शायद, उनको आगे मंच भी संभालना है, तो पहले संपादक वो थे। लेकिन मैं चूंकि नई दुनिया परिवार में था और रिपोर्टिंग भी कर रहा था, फीचर डेस्क से भी जुड़ा था, और जैसे कि होता है न्यूज़ रील हटाकर गोडाउन में वेब दुनिया शुरू हुई, आगे तो सब इतिहास है, तो मैं शुरुआती सहभागी हूं और मैंने डिजिटल मीडिया को बहुत करीब से देखा, ये मेरे को सौभाग्य मिला। जब डिजिटल मीडिया आया ना, तो मीडिया की दुनिया में एक क्रांतिकारी परिवर्तन हुआ, जिसको हम फिनोमिनल चेंज कहते हैं। आप ध्यान से सुनिएगा, थोड़ी सी लंबी बात मैं अपनी प्रस्ताव में रखूंगा, फिर सवाल जवाब पे भी आऊंगा, क्योंकि मैं शिद्दत से इस विषय पर बात रखना चाहता था, इसको छुपाने की बजाय। आप उस परिवर्तन को समझिए। मीडिया का मतलब क्या है? मीडिया का मतलब है जनसंचार। एक जानकारी, एक सूचना जो कुछ लोगों तक सीमित न रहकर लाखों करोड़ों लोगों तक पहुंचनी चाहिए, और यह मनुष्य का मूल स्वभाव है। हम लोग भित्ति चित्र गुफाओं में क्यों मनाते थे? क्योंकि हम कम्युनिकेट करना चाहते थे कि हम, हमारी सभ्यता विकसित हो रही है, पुष्पित पल्लवित हो रही है। और आप भीमबेटका में जाकर देखिएगा हजारों साल बाद कि हम कैसे जीते थे। फिर हम ढोल नगाड़े बजाकर एक गांव से दूसरे गांव में संवाद करते थे। फिर हमने ताड़पत्रों पर लिखा, फिर हमने ट्रेडल पर छपाई की, फिर हमने न्यूज़ प्रिंट में शानदार परिवर्तन करते हुए मास कम्युनिकेशन को आगे बढ़ाया। फिर हम टेलीविजन पर गए और रेडियो पर गए, और भारत में तो खास तौर पर मीडिया का प्रादुर्भाव ही स्वतंत्रता आंदोलन के साथ हुआ। यह बहुत छोटी पृष्ठभूमि है जिसको विस्तार में अलग से बोला जा सकता है। मैं इस पृष्ठभूमि से आपको क्यों लाया, वो इसलिए कि पहले इस सूचना को एक से अनेक तक पहुंचाने के लिए गेटवेज थे, फिल्टर्स थे, छलनियां थी, सिस्टम था। अगर अखबार में खबर छपनी है तो उसकी एक न्यूज रूम है, आपको press विज्ञप्ति लेकर सिर पटकना ही पड़ेगा। संपादक तय करेगा किस इवेंट की रिपोर्टिंग के लिए रिपोर्टर जाएगा, किसमें नहीं जाएगा। टेलीविजन चैनल तय करेंगे कि उसकी स्क्रीन पर क्या चलेगा और क्या नहीं चलेगा। रेडियो में केवल आकाशवाणी पर समाचार आ सकते हैं, प्राइवेट में नहीं आ सकते। ये सब कौन तय करता है? एक सिस्टम तय करता है, एक व्यवस्था तय करती है, सरकार तय करती है।
जब ये छोटा सा फोन जिसको हम बात करने के लिए इस्तेमाल करते थे, जिसको मोबाइल कहा गया, अब तो ये स्मार्टफोन हो गया है, इंसानों से ज्यादा स्मार्ट होने की कोशिश कर रहा है, वो भी अलग विषय है। जब ये आया ना, तब हुआ यह है कि एक से अनेक तक पहुंचने वाली इस सूचना के बीच के सारे सिस्टम, सारी छलनियां, सारे बांध, सारी व्यवस्थाएं धराशायी हो गई, हट गई और किसी को पता भी नहीं चला कि ऐसा हो रहा है। एक व्यक्ति अपने अंधेरे कोने में लैपटॉप पर बैठकर कुछ लिखता था और वो लाखों लोगों तक पहुंच जाता था। वेब दुनिया जैसे पोर्टल्स भी आए, लेकिन वहां भी व्यवस्था थी, न्यूज रूम थी, पत्रकारों तो को ही नौकरी देकर वहां पर रखा गया था। लेकिन जब ये केवल मोबाइल से कम्युनिकेट होने लगा, एंट्री लेवल बैरियर जिसको हम कहते हैं, शुरुआती, शुरुआत करने के लिए जो अर्हताएं हैं वो पूरी किए बगैर आप पत्रकार बन सकते थे, ऐसा लोगों को लगने लगा। उससे दो बातें हुई। एक तो ये हुआ कि संपादन के नाम पर जो कुछ भी रोका जाता था वो पब्लिक होने लगा, संपादकीय दादागिरी भी खत्म हुई और संपादकों के एजेंडे और मीडिया हाउस जो हमेशा से रहे हैं वो खत्म हुए। लेकिन उसका बुरा प्रभाव यह हुआ कि जिन लोगों के एजेंडे को देश विरोधी, समाज विरोधी मानकर इन छलनियों से छान दिया जाता था, उनके मन में यह ख्याल आया यूरेका वाला। उनको लगा कि अब हमको कोई नहीं रोक सकता इस देश के अच्छे पानी में जहर घोलने से। उन्होंने अपनी टीमें बनाई, अपने लैपटॉप और मोबाइल से लेकर एक सेना तैनात की और उन्होंने कहा कि यार इस सिस्टम को ध्वस्त करने का इससे अच्छा मौका नहीं है। पिछले सैकड़ों हजारों वर्षों से इस हिंदुस्तान को तबाह करने के लिए जो साजिशें हम रच रहे थे, अब उन साजिशों को अंजाम देने का वक्त आ गया है। हम अपने अपने कमरों में बैठकर ऐसा एजेंडा चलाएंगे जिसको ये तथाकथित संपादक रोक देते थे। उसका अंजाम क्या हुआ है? उसका अंजाम यह हुआ कि सोशल मीडिया पर बहुत ही ऐसी जानकारियां आने लगी जो पढ़ने वालों को कंफ्यूज करने लगी। उस कंफ्यूजन का प्रभाव क्या हुआ कि जो सारा का सारा डिजिटल मीडिया था वो एक ही ब्लैंकेट में आ गया कि ये तो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी है साहब। फैक्ट चेक एक बड़ी विधा बन गई। थोड़ा सा लंबा है हर्षवर्धन जी, क्षमा कीजिएगा। फैक्ट चेक एक विधा बन गई। लोगों को व्हाट्सएप पर, डिजिटल पर भरोसा नहीं रहा और वापस से ये जो संपादकीय संस्थाएं थी इनका प्रभाव ऊंचा हुआ कि नहीं यार ये देखना पड़ेगा इंडियन एक्सप्रेस में क्या छपा है, अमर उजाला में क्या छपा है, नई दुनिया में क्या छपा है, जागरण भास्कर में क्या छपा है, aaj tak वाला क्या, ये व्हाट्सएप ज्ञान बड़ा बेकार है। तो ये जो बैठे हुए थे षड्यंत्रकारी लोग, इनको लगा यार दाल नहीं गल रही है इस मीडिया के आने के बाद भी। तो ये विमर्श वहां से आया है। ये विमर्श ये कहता है कि भाई साहब ये सारा जो मीडिया ये बिका हुआ है, ये सारा मीडिया बेकार है, ये सारा मीडिया गोदी में बैठा है। जब तक इस मीडिया को हम कलंकित करके बदनाम नहीं कर देंगे तब तक हमारे एजेंडे नहीं चलेंगे। इसके लिए इसको तो पहले गोदी में बिठाओ।
और जिस दिन ये मीडिया गोदी में बैठ जाएगा, हमारा ये जो षड्यंत्र था ये सक्सेसफुल हो जाएगा, सफल हो जाएगा। और इसीलिए इस मीडिया को गोदी में बिठाने की तमाम कोशिशें हो रही हैं। मैं आपको आखिर में एक बात, क्योंकि आगे और बोलना है, वर्तिका जी को बोलना है और मुझे बता रही हैं कि बहुत अध्ययन कर रही हैं कि खुद पत्रकारिता पढ़ाती भी हैं, मैं उनका भी ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, मैं सिर्फ एक वाक्य कंक्लूड करूंगा और प्रश्न आएंगे उनका स्वागत करूंगा। मीडिया अगर किसी की गोद में बैठा है तो वो सिर्फ और सिर्फ पाठक, दर्शक और श्रोता की गोद में बैठा है। चाहे कोई कितना ही एजेंडा चला दे, आपको पता लग जाता है कि ये मीडिया एजेंडा चला रहा है या किसी नेता या किसी पार्टी का एजेंट है, तो क्या आप उसको देखते पढ़ते सब्सक्राइब करते हो? हिंदुस्तान में पांचजन्य का सर्कुलेशन कितना है बता दीजिए।
अरे ये, ये आप बड़ा, अ, मतलब उस तरफ ले जा रहे हैं। अब एनडीटीवी में रवीश कुमार का शो नहीं देखा जा रहा तो मतलब आप कह रहे हैं सब दर्शक जान गए।
नहीं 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 नहीं, देखिए ये भी एक अलग विमर्श है, इस पे भी आऊंगा, इस पर भी हम ईमानदारी से बात करेंगे। लेकिन मैं फिर से कह रहा हूं, मीडिया पाठक, दर्शक और श्रोता, आ, मेरा वाक्य चूंकि बीच में कटा, इस वाक्य को पहले पूरा कर दो हर्षवर्धन, शायद आपको भी पूरी तस्वीर साफ नहीं। मीडिया पाठक, दर्शक और श्रोता की गोद में बैठा है, इसकी गोद से हटाने की कोशिश सफल नहीं होंगी। लेकिन जिस पाठक, दर्शक और श्रोता की गोद में यह मीडिया बैठा है, वो पाठक, दर्शक और श्रोता ये चाहता है कि उसको 25 रुपए में छपने वाला अखबार 2 रुपए में मिले, साथ में कुर्सी, टेबल और अचार भी फ्री में मिले, उसके घर पर टाटा स्काई या एयरटेल के माध्यम से आने वाला टेलीविजन चैनल मुफ्त में आए, फिर भी वो वही दिखाए जो वो चाहता है। डिजिटल मीडिया पर जो सब्सक्रिप्शन वाले आर्टिकल हैं, पैसे देकर वो उनको नहीं पढ़ना चाहता, लेकिन फिर भी वो चाहता है कि मीडिया किसी की भी गोदी में नहीं बैठे। भाई अपनी गोदी से मीडिया को आप खुद उतार रहे हो, इसी में सारी बात आ जाती है। धन्यवाद, जय हिंद।
लेकिन जयदीप जी ने इतने विषय दे दिए ना कि मैं तो सिर्फ गोदी पे टिका हुआ था और जयदीप जी ने गोदी से उतार के जाने कहाँ कहाँ दौड़ा दिया। तो अब वो थोड़ा सा विमर्श विस्तृत हो गया, लेकिन फिर से मैं उसको वहीं लेके आता हूँ। अ, वर्तिका जी, जो जयदीप जी ने कहा और उसमें दो तीन शब्द आए, एक संपादकीय मठाधीशी, एक शब्द आया हमारे मन का नहीं हुआ तो फिर हम दूसरों को एक तरह से पेंट करते हैं। तीसरा शब्द आया कि जब लोगों के हाथ में टूल आ गया तो उस टूल का इस्तेमाल कैसे हम करें और दूसरे को कहें कि नहीं नहीं जो तुम इस्तेमाल कर रहे हो, हो सकता है कि व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी कहने वाले 90% पत्रकार वो गूगल करके ही सब खोजते हैं, व्हाट्सएप से ही पढ़ के सुबह चुटकुला सुनाते हैं न्यूज रूम में, जो स्टोरी आइडिया है वो भी उसी से बताते होंगे, लेकिन दूसरे को कहते हैं कि तुम व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के पढ़े हुए। मतलब ये एक, तो ये जो तीनों चीजें हैं, क्या ये मिलकर उस तरफ जाती हैं जिसमें आप पूरे मीडिया को पेंट कर देते हैं कि वो godi media है? और क्या किसी डेमोक्रेसी में सचमुच मीडिया पूरी तरह से गोदी में हो सकता है क्या?
आ, मैं अपनी बात की शुरुआत पहले तो गोदी से करना चाहूँगी। ये शब्द इतना सुंदर, मीठा, वात्सल्य से भरा हुआ शब्द है। उस शब्द को हमने जैसे ही गोदी मीडिया बनाया तो मुझे लगता है क्योंकि गोदी बोल नहीं सकती और हमने बहुत ही बड़ा अपमान कर दिया गोदी का, क्योंकि जो बच्चा गोदी में बैठने जाता है, कभी आप देखिए उस माँ का चेहरा और पूरे परिवार का चेहरा, सारा परिवार बड़ा खुश होता है जब बच्चा गोदी में बैठता है, और गोदी में बैठा हुआ बच्चा अपनी मांगे भी मनवा लेता है, वो प्यार झलकाता है। अब मीडिया को अगर हम कहेंगे कि वो गोदी में बैठा है तो मेरा ख्याल है ये अपमान गोदी का तो है ही, काफ़ी हद तक मीडिया का भी है। दूसरी बात यह है कि हम मीडिया का जब बात करते हैं, आज से कुछ साल पहले जब मीडिया पे विमर्श होता था तो वही गंभीर विमर्श होता था। अब मीडिया पे जैसे ही विमर्श शुरू होता है लोग मुस्कुराने लगते हैं, लोग हंसने लगते हैं, लोग तालियां बजाने लगते हैं। ऐसा लगता है जैसे मीडिया अपने आप में कोई सर्कस हो।
ये शायद बैटरी का इशू।
ऐसा लगता है कि जैसे मीडिया अपने आप में कोई सर्कस हो जिस पर हंसने की ज़रूरत है। असल में हंसने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा रोने की ही ज़रूरत है। और वो क्यों? तीन तरह का मीडिया है। हम जिस मीडिया की बात हमेशा करते हैं, हम पॉपुलर मीडिया की बात करते हैं। ये तीन मीडिया कौन से हैं? एक तो है पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टर, उसकी बात हम सबसे कम करते हैं, जिसमें आया दूरदर्शन, ऑल इंडिया रेडियो और अब का संसद टीवी। उसका जिक्र हम करते ही नहीं, क्योंकि हमें लगता है ये शायद मीडिया है ही नहीं। और हम ये भूल जाते हैं कि सबसे ज़्यादा रीच पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टर की है, सबसे ज़्यादा पावर उसके पास है और सबसे ज़्यादा अथॉरिटी भी उसी के पास है। हम उसकी बात इसलिए भी नहीं करते क्योंकि हमें ये लगता है कि हमारी यंग जनरेशन इन चैनल्स को नहीं देखती, ये कृषि दर्शन वाले चैनल हैं, ये हम लोग नुक्कड़ वाले चैनल हैं और इसे देखने वाले लोग अब वही हैं जिनके बाल अब सफ़ेद हो रहे हैं। यंगर जनरेशन को ये लगता है कि ये बोरिंग चैनल है, इसलिए ये विमर्श से बाहर है। दूसरा है पॉपुलर चैनल्स, पॉपुलर मीडिया, हम उसकी बहुत बात करते हैं और हम उस पर खूब आरोप भी लगाते हैं कि ये वैसा है, ये वैसा है, ये वैसा है। बहुत सारे लोग जब अपने आ, मोबाइल पर भी जब देखते हैं किसी चैनल को, तो एंकर को देखते ही सबसे पहले उसके बारे में कमेंट देते हैं। ऐसा पहले नहीं होता था। जो लोग दूरदर्शन के ज़माने के हैं उन्हें मालूम है, जब सलमा सुल्तान, शमी नारंग ये लोग जब न्यूज़ पढ़ने के लिए आते थे तो लोग बड़े गौर से उन्हें देखते थे। शमी नारंग खबर पढ़ते ही पेन को हमेशा पॉकेट में डालते थे। सबको याद होगा आखिरी शॉट उनका ऐसा ही होता था, ऐसा लगता था जैसे कोई पेन उनका ले लेगा, उन्हें जल्दी से डालना है। शमी ना और आ, सलमा सुल्तान जब भी खबर पढ़ती थी तो एक गुलाब उनका लगा होता था और लोगों का ध्यान हमेशा उस गुलाब पे रहता था। जितने साल उन्होंने खबर पढ़ी, गुलाब उनका वहीं रहा और चेहरे के भाव वहीं रहे। एंकर को देख के आपको कभी ये पता नहीं लगा कि एंकर का भाव किस चैनल की, किस राजनीति, राजनीतिक पार्टी की तरफ है। एंकर आपको न्यूट्रल दिखाई दिया।
बड़ी सी बड़ी हत्या, उपद्रव, आतंकवाद के बावजूद एंकर आपको तटस्थ दिखाई दिया। अब आप आज की बात कीजिए, चैनल खोलते ही आपको पता लग जाता है एंकर क्या बोलेगा, उसकी स्क्रिप्ट क्या होगी। थोड़ी देर बाद वो झगड़ने लगेगा, वो वैसा झगड़ा करेगा जैसा आजकल पति पत्नी भी नहीं करते। और फिर वो जिन गेस्ट को बुलाएगा उनमें से कुछ को ऐसा जलील करेगा जैसा आप अपने घर में आने वाले किसी मेहमान को कतई ना करें, और वो जलालत के बावजूद बार-बार उसी चैनल में जाएंगे। ऐसा क्या हुआ कि इतने जलील होकर भी आप वहां जाना चाहते हैं? और ऐसा भी क्या हुआ कि जनता उस चैनल को देखना चाहती है? इसलिए मेरा जवाब ये है, मीडिया को दोष देने के समय हमें ये समझना चाहिए हमें वही मीडिया मिल रहा है जिसके हम लायक हैं। दर्शक जिस लायक है उसे वही मिल रहा है। आप ये कतई ना कहिए कि न्यूज़ चैनल्स इसके लिए जिम्मेदार हैं पूरी तरह से, कंटेंट क्रिएट करने वाला जिम्मेदार है, एडवर्टाइजर जिम्मेदार है, वो सब तो है ही, लेकिन हम खुद कितने जिम्मेदार हैं। हमें तो वही मिला क्योंकि हमने उन्हें सब्सक्राइब किया, इतनी बार देखा, इतने चैनल्स को हम इतना कोसते हैं पर हम भर भर के देखते हैं। कुछ लोग हमें सख्त नापसंद है, उसे देखे बिना हम रह नहीं सकते, तो फिर क्या हुआ? और तीसरे किस्म का चैनल, तीसरे किस्म का मीडिया कौन है? ये बात मैं खास तौर पर बोलना चाहूंगी उन लोगों के लिए जो जर्नलिज्म के स्टूडेंट्स हैं। तीसरा मीडिया है वैकल्पिक media, alternative media, community radio जैसे कि आपके इलाके में भी चलता होगा। कितने लोग उसकी बात करते हैं, कितने युवा, कितने टीचर, कितने जर्नलिस्ट, कितने प्रौढ़ लोग उसकी बात करते हैं। हम उसकी बात इसलिए नहीं करते क्योंकि वो बिकता नहीं, नंबर टू वो दिखता नहीं। वो बिकेगा कैसे? आप उसे बेचेंगे, दिखेगा कैसे? आप उसे देखेंगे, लेकिन आपको दोनों के लिए समय नहीं है। फिर आप ये कह रहे हैं कि मीडिया हमें बड़ी खराब चीज़ें दे दे रहा है और गोदी में बैठकर वो कह रहा है जो वो कहना चाहता है, तो तो कहेगा, आप मत देखिए। आपके पास हमेशा एक ऑप्शन है, आप उसे मत देखिए। मैं जेलों पर काम करती हूँ। जयदीप का जब भी फोन आता है वो पहला सवाल ये पूछता है कि मैं किस जेल में हूँ। और जयदीप को ये बात पता है कि मैं अक्सर ये नहीं बताती कि मैं किस जेल में हूँ, लेकिन मैं हाँ अक्सर मैं जेलों में ही होती हूँ और मुझे इस बात का बहुत गर्व है। एक और बात का गर्व है, जेलों के काम ने मुझे क्या सिखाया? मुझे ये सिखाया कि ज़्यादातर लोग इस दुनिया में झूठ बोलते हैं। वो आपसे ये कहेंगे कि मैं ये करना चाहती हूँ, लेकिन वो करना नहीं चाहते। बहुत से लोग मुझे भी कहते हैं हम जेल के लिए कुछ करना चाहते हैं। मैं उनकी आंखों की तरफ देखती हूँ, लेकिन मुझे पता है झूठ बोल रहे हैं। बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं मैं आपका फ़ैन हूँ, आपकी फ़ैन हूँ, उसका फ़ैन हूँ, लेकिन मुझे पता है वो सबको ये बात कहते हैं। वो जयदीप के भी फ़ैन हैं, वो हर्षवर्धन के भी फ़ैन हैं, वो मेरे भी फ़ैन हैं, वो सबके फ़ैन हैं, लेकिन उन्हें यही पता नहीं है कि कौन क्या करता है। एक जगह मेरा इंटरव्यू हुआ हाल के दिनों में, जिस जर्नलिस्ट ने मुझे इंटरव्यू किया उन्होंने कहा कि इन्हें राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल से Stree Shakti Award मिला है। मुझे प्रतिभा पाटिल से कभी अवार्ड नहीं मिला। मैं उनसे एक ही बार जीवन में मिली। मुझे उनसे कोई, मुझे राष्ट्रपति सम्मान ज़रूर मिला, लेकिन उनसे नहीं मिला। फिर उन्होंने कहा कि इनकी किताब है तिनका तिनका पहाड़ और बहुत पॉपुलर है। उन्होंने जब तीन, चार, पांच बार बोला तो मुझे ये बोलना पड़ा कि देखिए, पहाड़ नाम की कोई किताब मैंने नहीं लिखी, मेरी किताब का नाम है तिनका तिनका तिहाड़ और तिहाड़ एक जेल है। उन्होंने कहा अरे मैंने तो पढ़ी है भाई। मैंने कहा लेकिन किताब तो मैंने लिखी है, वो पहाड़ कब हुई? अरे बोले हमने पढ़ी है। तो समस्या क्या है, बिना पढ़े, बिना लिखे, बिना समझे आपको वही मीडिया मिलेगा जिसके आप योग्य हैं। योग्यता दर्शक को बनानी होगी और दर्शक को अपनी उस सोच को, अपनी उस नज़रिए को बदलना होगा। पॉपुलर मीडिया ही जानता है जब आप गाड़ी में बैठे होंगे, मेट्रो में सफ़र कर रहे होंगे, आप कहीं दोस्तों के साथ बैठे होंगे, एक सेकंड दोस्त से बात करेंगे, फिर आप मोबाइल देखेंगे और मोबाइल में जो देख रहे होंगे उसमें भी 90 परसेंट कचरा होगा, लेकिन आपका ध्यान उस कचरे की तरफ ज़्यादा है। तो आप जिसका उपभोग करेंगे वो आपको मिलेगा। मैं कल का एग्जाम्पल देती हूँ। मैं जब कल इंदौर आई और जब भी मैं आती हूँ तो लैंड करती सबसे पहले मैं छप्पन जाती हूँ। मुझे आपका छप्पन बड़ा पसंद है, एक बार छप्पन के लिए तालियां हो जाएं। तो इस छप्पन बाज़ार में मैं जब कल गई तो मैंने कई बदलाव देखे और पर मैंने ये भी देखा कुछ लोग पिज़्ज़ा भी खा रहे हैं और ज़्यादातर लोग ट्रेडिशनल चीज़ें खा रहे हैं। अब छप्पन बाज़ार आपसे ये नहीं कह रहा कि आप पिज़्ज़ा मत खाइए, लेकिन अगर आप खा रहे हैं ये आपकी चॉइस है, और अगर आप मालवा का का स्वादिष्ट व्यंजन खा रहे हैं ये भी आपकी चॉइस है। पर अगर आप ये कहें कि हमें तो सिर्फ पिज़्ज़ा ही परोसा जा रहा है तो ये आपकी समस्या है। इसलिए जो मीडिया आपको गोदी में दिख रहा है वो मीडिया शायद उस तरह गोदी में नहीं है जैसा आप सोच रहे हैं। और अगर आपको लगता है मीडिया गोदी में है तो बरसों से अलग-अलग समय पर अलग-अलग युगों में मीडिया अलग-अलग गोदियों में बैठता रहा है। और वो भी समय रहा है जब मीडिया ने ये कहा कि ना तेरी गोदी ना उसकी गोदी ना मेरी गोदी, मैं एक न्यूट्रल इंसान हूँ और मैं न्यूट्रल तौर पर अपने जर्नलिज्म को करूँगा। तो मैं अपनी बात को इस बात का मैं सार देना चाहूँगी, असल में जो ज़्यादा नहीं दिखता कई बार वो ज़्यादा खालिस होता है। और इसका एग्जाम्पल है कोविड नाइन्टीन। आप सबने उस समय देखा होगा लोग तुलसी का रस भी पी रहे थे, दालचीनी का पीस कर घोल भी पी रहे थे, नीम के पत्तों को तोड़कर उसका काढ़ा भी पी रहे थे। जो चीज़ें हमें अक्सर ना याद आती थीं, जो ना एडवर्टाइज होती हैं, जिनका ना विज्ञापन होता है, जो ना महंगी बिकती हैं, वो हम खाने क्यों लगे थे? क्योंकि हमें लगा वो आपकी सेहत को बचाएगा। वैसे ही अगर आपको लगता है आपकी मानसिक सेहत को पॉपुलर मीडिया ख़राब कर रहा है, तो कौन कह रहा है कि कोविड नाइन्टीन आने का इंतज़ार कीजिए। मीडिया का कोविड नाइन्टीन समय जब भी शुरू होगा तो होगा। आप अगर अपने लिए खुद एहतियात बरतना चाहते हैं तो अल्टरनेटिव मीडिया का विकल्प हमेशा आपके सामने है।
जी आ, मैं थोड़ा सा फिर इसको विषय पे एकदम ले आता हूं। हालांकि बात लगभग वही कही जा रही है, लेकिन मुझे लगता है कि इस सेशन में शायद दर्शक वाला मसला कम है। ये पूरी तरह से मीडिया मीडिया को कैसे देख रहा है उसकी बात होनी है। गोदी मीडिया हम उसको कह दे रहे हैं या वो हमको कह दे रहा है, इसकी बात हो रही है। और आपने एक बात कही तो मैं उसको थोड़ा आगे बढ़ाता हूं कि कहीं ऐसा तो नहीं है वर्तिका जी कि जो जिनको लगा कि अब दिखना हम बंद हो गए या हम कम दिखते हैं, उन्होंने कहा कि जो दिख रहा है वो गलत है। और मैं एक बात से बिल्कुल सहमत नहीं होता, और मैं ये कह रहा हूं तो मेरी बात आप लोग ज्यादा मानिए आप लोगों से, क्योंकि मैं 2014 नवंबर से स्वतंत्र पत्रकार हूं, किसी की नौकरी नहीं करता। लेकिन मैं ये नहीं कहता हूं कि जो नौकरी कर रहे हैं वो नौकर हैं, वो बंधुआ हैं, वो हैं। हाँ, कोई कहेगा तो जरूर जवाब दे दूंगा कि तुम एक ही चैनल में नौकरी करते दूसरे में साहस नहीं जुटा पाए हो, तुम दूसरे को कहते हो बंधुआ हो, नौकर हो, गोदी हो, कैसे संभव है? तो मैं ये समझना चाह रहा हूं कि क्या जो लैंडस्केप बदला इंडियन मीडिया का, क्योंकि इन्वेस्टर तब भी थे, aaj tak देश का सबसे बड़ा चैनल था, अब तो नहीं रहा, अब तो बदल गए हैं पिछले आठ महीनों से, लेकिन कितने लोग जानते हैं कि aaj tak में भी अंबानी थे। एनडीटीवी ने, प्रणय रॉय ने बाकायदा वीडियोकॉन से लेकर अंबानी से लेकर सबके पैसे से चैनल चलाया, कभी रवीश कुमार गोदी मीडिया नहीं हुए। एक कांग्रेसी नेता है राजीव शुक्ला, न्यूज 24 चैनल चलाते हैं, जिंदगी भर अजीत अंजुम उसमें संपादक रहे, वो क्या गोदी मीडिया नहीं थे? तो क्या ये जो गोदी मीडिया जिन्होंने किया उनको अपने इररेलिवेंट होने का खतरा हुआ, तो सबके ऊपर उन्होंने एक ब्लैक लेबल चस्पा कर दिया। ये शराब वाला नहीं है, एक काला निशान लगाने वाला है, वो चस्पा कर दिया कि इनको तुम इस तरह से देखो, हमारे साथ चले आओ। वरना कौन सी पत्रकारिता उन छह घंटों में हुई कि एक इस्तीफा देने के बाद दस लाख बीस लाख सब्सक्राइबर जुड़ जाते हैं? ये कौन सी पत्रकारिता हुई कि अचानक आपके लिए कहा जाता है कि चार साढ़े चार सौ करोड़ रुपए कोई लगा देगा? और जो लोग नहीं जानते मैं उनको बता दूं कि एक महीने में रॉय दंपति की कमाई एक हजार करोड़ रुपए बढ़ गई है अडानी के खरीदने के बाद। ये आप जान लीजिए, क्योंकि ये आपको कोई बताएगा नहीं। तो मैं इसी तरफ जाना चाहता हूं, तो क्या ये भी एक खेल चला है क्या? ये थोड़ा सा बताइए, स्पेसिफिक बात करते हैं क्योंकि अब सवाल जवाब लेंगे।
देखिए, मीडिया में खेल हमेशा था। ऑल इंडिया रेडियो को एक ज़माने में ऑल इंडिया रेडियो कहा गया था। हम उस दौर को जानते हैं, हम इमरजेंसी के दौर को जानते हैं। हिंदुस्तान में इस समय सबसे ज़्यादा अखबारें बिकती हैं। पूरी दुनिया में कोई भी ऐसा देश नहीं है जिसमें इतनी ज़्यादा अखबारें रेगुलर बेसिस पर छपती हों और बिकती हों। पूरी दुनिया में कोई भी ऐसा देश नहीं है जिसके पास इतनी बड़ी संख्या में टेलीविज़न चैनल भी हों। तो आपके पास विकल्प बहुत सारे हैं। अब हुआ ये है, जो मैं समझती हूँ, इस सारे व्यापार और खेल में जो मीडिया ने फ़ायदा उठाया और शायद राजनेताओं ने भी, उन्हें ये समझ में आ गया कि लोगों के पास बहुत सारा खाली समय है। अब आप खुद ही सोचिए, आप कितने घंटे अपने व्हाट्सएप पे लगाते हैं, मोबाइल पे लगाते हैं? एक मिनट मोबाइल ना मिले तो बेचैनी होती है।
आप अगर इस मोबाइल को अपने से हटा दीजिए और एक पूरा कुनबा, एक पूरा शहर का अगर किसी दिन ये तय करे आज हम इसे देखेंगे ही नहीं, फिर आपको पता लगेगा कि मीडिया का खेल और कारोबार कितनी बुरी तरह से चरमरा जाता है। एक आदमी के पास एक नाव थी, उसने नाव की रिपेयर के लिए नाव वाले को बुलाया। उसने कहा बहुत सालों से नाव नहीं चली, मैं चाहता हूँ तुम पेंट कर दो, मेरा पूरा परिवार इस नाव में घूमने जाना चाहता है। पेंटर आया और ये आदमी अपने काम से घर से निकल गया। उसे कुछ घंटों बाद याद आया कि नाव में एक मेजर परेशानी थी। वो भागा भागा लौट कर घर लौटा और जब तक वो लौटा तब तक वो पसीनों पसीने था, बहुत घबराया हुआ था। उसे लगा आज उसका परिवार खत्म हो गया। ऐसा क्या था? जब घर के अंदर गया, पूरा परिवार हंस खेल रहा है और बेटा बताता है कि हम तो नाव में घूम कर भी आ गए। इस इंसान की सांस में सांस आती है, इसलिए क्योंकि जब उसने पेंटर को बुलाया तो वो ये बोलना भूल गया कि इस नाव में असल में एक छेद भी था जिसे भरा जाना ज़रूरी था। उसने उस पेंटर को बुलाया और उसने कहा कि देखो, मैंने तो तुम्हें सिर्फ रंग करने के लिए बोला था, तुमने इसका छेद भी भर दिया। तो उसने ये कहा कि मुझे जब पेंट करते हुए दिखा और मुझे महसूस हुआ कि इस एक छेद की वजह से जिंदगियां जा सकती हैं, तो पहले मैंने छेद भरा और फिर मैंने रंग किया। इस एग्जाम्पल को मैं मीडिया की दृष्टि से बताना चाहूँगी। अगर आप मीडिया हो और आप उसे वो नाव दें तो मीडिया पेंट तो करेगा, उस छेद को भरेगा नहीं, क्योंकि लोगों का डूबना एक बड़ी खबर बनेगी, लोगों का बचना खबर नहीं बनेगी। और यही समस्या है पेड न्यूज़ के साथ, यही समस्या है गोदी में बैठे मीडिया के साथ। मुझे हमेशा ये समझ में नहीं आता, अगर वो इतना बड़ा व्यापार है भी, हम तो जर्नलिज्म पढ़ाते हैं और हम ये देखते हैं कि पब्लिक स्फेयर की जो बात जुगर हैगरमास ने की थी।
वर्तिका जी, मैं आपको रोकते हुए आपने कहा कि ये समस्या है godi media की, तो आप अभी के संदर्भ में किसको godi media मानती हैं?
मेरा ये मानना है कि मीडिया के लिए गोदी शब्द ही सही नहीं है, क्योंकि गोदी का तात्पर्य और उसका अर्थ पूरी तरह से वात्सल्य के साथ है। और जहाँ तक मैं ये ज़रूर समझती हूँ, कभी-कभार ये ज़रूर हो सकता है कि मीडिया किसी की छाँव में जाकर बैठ जाए, सुस्ताने लगे और उसे लगे शायद यहाँ से फ़ायदा हो रहा हो, लेकिन ऐसा तो हर युग में हुआ है। ऐसा कोई युग नहीं है जब मीडिया ने किसी की छाँव में बैठने की कोशिश ना की हो। लेकिन यहाँ पर ज़रूरत ये है, गोदी में बैठता कौन है? बच्चा, वयस्क नहीं। हिंदुस्तान में मीडिया कब आया? मैं टेलीविज़न की बात कर रही हूँ, 1959 में दूरदर्शन आया। और प्राइवेट मीडिया कब आया? 1990 के आसपास। 32-35 साल का बच्चा गोद में बैठता है क्या? और अगर वो गोद में बैठ रहा है और आप उसे बैठकर हुआ देखकर आप खुश हो रहे हैं, तो ये तो मीडिया पर भी लानत है और देखने वाले पर भी। गोद में बैठता है छोटा सा बच्चा जिसे समझ नहीं होती, उस समझ के बाद जो बैठता है वो नासमझी भी नहीं होती।
मैं, मैं फिर से आपको, चूंकि आप, मैं, मैं रोकता हूँ जयदीप जी, देखिए है क्या ना कि हम लोग जहाँ खड़े हैं सब देख चुके हैं बहुत, और मैं चाहता हूँ कि सब लोग साफ साफ सुने, इनके कान में कोई भी बात वो फिल्टर विल्टर लगा के ना जाए।
इसलिए मैं ये कहूँगी,
मैं ये पूछ रहा हूं कि गोदी मीडिया है अभी? अब इसका एक जवाब है कि हर वक्त होता था, ये वाले पे नहीं जाते, अभी की बात करते हैं, क्योंकि 2014 के बाद ये खूब चला, किसी को भी कह दिया जाता है तुम गोदी मीडिया हो। ये ठीक है क्या किसी को गोदी मीडिया कहना? और जो कह रहा है वो उसकी असुरक्षा है या उसकी अपनी कोई गोदी रही होगी जिसको वो मानता था वो छीनने का डर है? ये शब्द इस्तेमाल होना भी चाहिए क्या, ये बताइए।
मेरा मानना है ये शब्द इस्तेमाल नहीं होना चाहिए और शायद जयदीप इससे समर्थ होंगे। और दूसरी बात यह है कि शायद कई बार खिसियानी बिल्ली भी खंबा तो नोचती है। कई बार ये भी होता है कि किसी को वो जगह जब नहीं मिलती, आजकल यूट्यूब में और रील पर बिल्लियों के बहुत सारे वीडियोस होते हैं कि जब आपके घर में दो तीन बिल्ली है, एक बिल्ली को आप खिला रहे हैं और बाकी दो बिल्ली को नहीं खिला रहे हैं, तो वो झगड़ने भी लगती हैं।
यूट्यूब वाली बिल्ली मत कहिए, आप ऐसे कहेंगे तो ये खबर बन जाएगी।
तमाम तरह की बिल्लियां हो सकती हैं।
आप कह रहे हैं यूट्यूब वाली बिल्लियां, यूट्यूब वाली बिल्लियां मत कहिए, गड़बड़ हो जाएगा, अभी खबर बन जाएगी।
अरे तो इंटरनेट वाली बिल्लियां बोल लीजिए, चलिए कई तरह की बिल्लियां हो सकती हैं। अब बाकी वो बिल्ली है या बाकी कौन से जानवर हैं, ये अब थोड़ा जयदीप बोले और उनकी बातें खबर बने तो ज़्यादा बेहतर है।
नहीं ठीक, वही सवाल है सर, एकदम बहुत साफ साफ कि जब हम गोदी मीडिया कहते हैं, और इसमें मैं एक संदर्भ और जोड़ता हूं क्योंकि ये अक्सर हमें सुनने को मिला। दिल्ली जब हम आए तो हम लोग प्रयाग से हैं, इलाहाबाद से, तो दैनिक जागरण अखबार में काम किया है, अमर उजाला अखबार में काम किया है, वेब दुनिया के लिए काम किया है। तो दिल्ली आए तो एक दिन बड़ा कमाल हुआ, press क्लब में हम बैठे थे और हमारे एक मित्र, उन्होंने ऐसे ही बात की, फिर कहा कि अरे यार जागरण कोई अखबार है। और जब ये बोल रहे थे तो ऐसे लगा कि जैसे मैं कोई कहाँ से मैला कुचैला कोई बहुत एकदम से न छूने वाला अछूत टाइप का व्यक्ति आ गया। ऐसी ही बात मैंने दैनिक भास्कर के संदर्भ में सुनी, ऐसी ही बात मैंने पत्रिका के संदर्भ में सुनी, और ऐसी ही बात हर हिंदी अखबार के संदर्भ में मैंने दिल्ली में सुनी। कमाल की बात ये कि ये बात कहते हुए वो जनसत्ता पर आकर चुप हो जाते थे। जनसत्ता मेरे बड़े सम्मान का अखबार है, प्रभाष जी वाला जनसत्ता, ओम थानवी वाला नहीं, क्योंकि प्रभाष जी के जनसत्ता में खबर छपती थी तो सरकार हिलती थी, थानवी जी के खबर अखबार में खबर छपती भी है सरकार को पता ही नहीं चलता था, तो हिलने हिलाने का तो खेल ही नहीं था। लेकिन ये कौन सा नैरेटिव हो सकता है कि जिस अखबार को, जिन समाचार पत्रों को देश के बड़े राज्यों में बड़ा वर्ग पढ़ते हुए बड़ा हुआ हो, आप उसको कह दें कि ये समाचार पत्र ही नहीं है? क्या ये भी कुछ उसी गोदी मीडिया ग्रंथि से पीड़ित था जो अब ज्यादा तेज दिख रहा, उभर कर बीमारी सामने आ गई है, कोविड वायरस टाइप हो गया है?
हर्षवर्धन जी देखिए, एक तो बहुत सारी बातें हो गई हैं, मैंने भी बहुत सारी बात रखी, आपने रखी, मेरी ज़्यादा दिलचस्पी है पत्रकारिता के जो, हाँ मैं इसको बहुत एक लाइन, क्योंकि बहुत पत्रकारिता के विद्यार्थी भी होंगे, हम तो मंचों का उपयोग करते ही हैं अपनी बात कहने, पत्रकारिता में जनसंचार में तो लिखते भी रहते हैं, बोलते भी रहते हैं।
नहीं, बस आपके इस, आपके इसके इस, इस जवाब के बाद मैं सीधे सवाल जवाब लूंगा, आप लोग तैयार रखिए, बस सवाल पूछेंगे।
अ, मैं सिर्फ यही कहूँगा, वर्तिका ने भी बहुत सारी अच्छी बातें यहाँ पर रखी हैं, जो आप कह रहे थे जिस चीज़ से हम बचना चाहते हैं, दरअसल जो मीडिया चैनल, अखबार या डिजिटल साइट्स सरकार के खिलाफ उतना नहीं लिख रही जितना लोगों को लगता है कि लिखना चाहिए।
उनको लोग इस तरीके से आरोपित कर रहे हैं, पेंट कर रहे हैं, रंग दे रहे हैं कि वो सारा का सारा जो मीडिया है वो गोदी मीडिया है। इसमें मैंने जो शुरुआत में बात कही थी, जो विमर्श था, जो दरअसल 2001-2 में डिजिटल मीडिया के आने के बाद से खदबदा रहा था और अपनी स्पेस ढूंढ रहा था, उसको 2014 के बाद एक अलग से बहुत बड़ा विलन मिल गया अपने सामने खड़ा करने के लिए, जिस विलन की आड़ में वो अपने एजेंडा को अच्छे से चलाए। उस विलन के रूप में उसके बाद सरकार भी हो सकता है, सरकार का मुखिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी हो सकता है। लेकिन दूसरी बात आपने जो कही वो भी महत्वपूर्ण है और वो भी इस विमर्श, इस षड्यंत्र का हिस्सा है। वो लोग जिनको शायद कई बार मुख्य धारा में या मीडिया में मुख्य धारा कहना भी गलत है, अगर आप ये कहते हैं कि जो बैठकर न्यूज़ रूम में नौकरी कर रहा है वो गलत है और मैं ही साधु हूं, मैं ही संत हूं, तो आपको ये संतत्व तब जागना था जब आप एक प्रशिक्षु पत्रकार से लेकर संपादक के पद तक पहुंचे, उसी मीडिया हाउस में पहुंचे जिसको आज आप मीडिया हाउस कह रहे हैं, जिसको आज गोदी मीडिया कह रहे हैं। तब आपके अंदर का अगर वो क्रांतिकारी पत्रकार नहीं जागा था तो आज आपको इस तरह के आरोप लगाने का कोई अधिकार नहीं है। और अगर आपके अंदर का क्रांतिकारी पत्रकार तब जाग जाता तो इस देश की सारी जनता, दर्शक और पाठक शायद आपको बेहतर तरीके से स्वीकार करते। मैं आपको उसी षड्यंत्र का, उसी टीम का हिस्सा मानूंगा, क्योंकि आपने इस तरह की क्रांतिकारी आवाज तब नहीं उठाई जब आपको लाखों रुपए का वेतन मिल रहा था, दफ्तर से दी हुई गाड़ी आपके घर के दरवाजे पर आकर खड़ी होती थी और आपके बच्चे अच्छे पब्लिक स्कूलों में पढ़ रहे होते थे। अगर आपकी सारी क्रांति तभी जागती है जब आप उस मीडिया हाउस में असहज हो गए और आपको लगने लगता है कि सारा मीडिया गोदी में है और सारा बिका हुआ है, तो मैं आपकी उस क्रांति का समर्थन नहीं करूंगा। ये जो आप बात चाहते थे स्पष्ट रूप से चली जाए सदन में, वो चली गई है।
ठीक है, अब इसके बाद, इसके बाद सवाल माइक जरा दीजिएगा और सवाल छोटा रखिएगा भैया, क्योंकि है कि देख ही रहे हैं ना आप, इतने विद्वान लोगों के साथ हम सवाल नहीं कर पा रहे हैं, तो आप लोग सीधे क्रिस्प सवाल रखिएगा।
जी, मेरा सवाल जयदीप सर से है, मैं पत्रकारिता का विद्यार्थी हूँ। मेरे दो सवाल हैं, एक सवाल पाठक से है, पाठक की ओर से, और एक पत्रकारिता के विद्यार्थी की ओर से। सर, सच भी अब कई प्रकार का होने लग गया है। एक दक्षिणपंथी सच होता है किसी भी मुद्दे का, एक वामपंथी सच होता है, एक कम्युनिस्ट सच होता है। तो जो रीडर है, जो इन सब बातों से अनजान है कि किस तरह का वॉर ऑफ नैरेटिव चलाया जा रहा है मीडिया पे, वो किस बात को सच माने? ये पहला सवाल रीडर का, रीडर का था। दूसरा सवाल पत्रकारिता के विद्यार्थी के रूप में मैं पूछना चाहूंगा कि मैंने बचपन से गांधी और नेहरू के बारे में और, और सभी भारत के आधुनिक इतिहास के बारे में जो बातें पढ़ी हैं, जब मैं बड़े होकर आज जो इतिहास पढ़ता हूँ उसमें वो सभी बातों में कई सारी ऐसी बातें भी मालूम पड़ती हैं जो गलत बताई जाती हैं। तो पत्रकारिता के विद्यार्थी वर्तमान में अगर इतिहास नहीं पढ़ेगा तो भविष्य कहाँ से लिखेगा? तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
बहुत अच्छे सवाल है आपके। तो क्या नाम बताया था? सॉरी,
सर प्रथमेश व्यास।
प्रथमेश। प्रथम सवाल प्रथमेश से आया है और बहुत शानदार सवाल आया है। बैठ जाइए प्रथमेश।
धन्यवाद।
दोनों के संक्षिप्त उत्तर देने का प्रयत्न करूंगा। आपने जो प्रश्न पूछा था उसी में उत्तर भी छुपा हुआ था। आपने कह दिया सच कई प्रकार का होता है, सच किसी भी प्रकार का नहीं होता, सच सिर्फ सच होता है।
उसको किसी भी प्रकार का बना दिया जाता है। दरअसल यह जरूर होता है जिसमें आपके जो दूसरा सवाल था उसका भी उत्तर छुपा और दोनों क्लब हो जाते हैं आपस में। कई बार सच जो होता है वो महाभारत में युधिष्ठिर द्वारा कहा गया हुआ अर्धसत्य भी होता है, अश्वत्थामा हतो नरो वा कुंजरो वा। आपको अगर ये संदर्भ पता है तो आप समझ जाएंगे। अश्वत्थामा तो मारा गया है, हाथी मरा है या सचमुच अश्वत्थामा मरा है ये पता नहीं है। अब जब आजकल आपके पास अन्य स्रोत भी उपलब्ध हैं तो कई बार आपको पता लगाने वाले लोग बताते हैं कि यार तुम्हें जो अश्वत्थामा बताया गया था वो हाथी था, सचमुच का अश्वत्थामा नहीं मरा था। तो आपको लगने लगता अरे सच तो ये। दरअसल कोई दक्षिणपंथी सच नहीं है, कोई वामपंथी सच नहीं है, कोई सेक्युलर सच नहीं है, कोई न्यूट्रल सच नहीं है। सच अपनी सच्चाई के साथ वहीं पर खड़ा है। हमारी स्थिति ऐसी है कि हम वही आंख पर पट्टी बांधे, बहुत पुरानी कहानी है, और हाथी को देख रहे हैं और कोई सूंड को देखकर कुछ और बयान कर रहा है, कोई पैर को देखकर कुछ और बयान कर रहा है। सच तक पहुंचने का अगर आपका स्रोत गलत है तो आप सच को कई रूपों में देखेंगे। अगर आपका स्रोत सही है, चाहे आप पत्रकारिता के विद्यार्थी हो चाहे पाठक हो, आपको पता होना चाहिए कि स्रोत क्या होता है, मूल क्या होता है और वहां तक जाकर कैसे पढ़ा जाता है। जहां गढ़ा जाता है वहां मत जाइए, जहां पढ़ा जाता है वहां जाइए।
और कोई सवाल?
अ, नमस्कार सर, मैं अनमोल दुबे झांसी से। सर मेरा सवाल आपसे है कि आपसे सर, जयदीप सर से।
किससे है? वर्तिका जी से।
सर क्या ये
बाहर से दिल्ली से आई है यार, मैं तो इंदौर का ही हूं।
जी जी अ, सर सवाल ये है कि क्या एक पत्रकार के चैनल छोड़ देने से पत्रकारिता खत्म हो जाती है, जैसा आज हम देख रहे हैं?
<laughs> चलो। नहीं होती, नहीं होती अनमोल
तो
नहीं, ए,
जी, नहीं होती।
तो फिर सर इस तरीके का
ए, एक एक मिनट, आपको क्या लगता है?
नहीं नहीं सर, मुझे तो ये लगता, सर मुझे लगता है नहीं हो सकती है, क्योंकि एक जी
नहीं नहीं, मैं पूछ रहा हूं आपसे, नहीं हो सकती ना। किसी भी काम को किसी एक व्यक्ति के करने या न करने से वो खत्म या शुरू नहीं हो सकती, इसका जवाब यही है।
जी तो सर इस तरीके का माहौल क्यों बना रहा है कि एक व्यक्ति ने अगर चैनल छोड़ दिया है?
क्यों बनाया जाता है उस पर पूरी एक घंटे की बहस हुई है। कुछ लोगों का स्वार्थ जुड़ा है ऐसा माहौल बनाने से। हर्षवर्धन जी के एक संदर्भ को मैं जानबूझ के समय सीमा की वजह पर आपका अनमोल जो सवाल है उससे जुड़ा हुआ है। इनको जिन लोगों ने कहा था ना प्रयाग से दिल्ली आने पर कि जागरण भी खराब है, भास्कर भी खराब है, ये भी खराब है, दरअसल वो लोग खराब हैं। वो करोड़ों उन पाठकों को और दर्शकों को भी एक ही साथ गाली दे रहे हैं जो उन अखबारों को या उन टीवी चैनलों को या उन डिजिटल साइट्स को सब्सक्राइब करते हैं। वो उस भीड़ को नहीं कम कर पा रहे, नहीं अलग कर पा रहे, तो उनको लगता है ये इसको पढ़ते क्यों हैं? अरे भाई नहीं पढ़ते हैं इसीलिए तो वो इतने घरों में जा रहे हैं, और वो लोग शायद उन जगहों पे नौकरी नहीं पा पा रहे हैं या फिर उस वितंडे को खत्म नहीं कर पा रहे, अपना वितंडा रचना चाह रहे हैं, इसलिए ऐसा माहौल बनाया जाता है। देखिए माहौल तो मैंने फिर से कहा दर्शक, श्रोता, पाठक ही बनाएंगे, आप उसी का हिस्सा हैं।
और
सर, आप दोनों ने ही कहा था विमर्श के दौरान कि पाठकों और दर्शकों द्वारा मीडिया पर पैसा खर्च ना करना, पेड मीडिया को सब्सक्राइब ना करना एक बड़ा कारण है कि पूंजीपतियों के हाथ में मीडिया आ चुकी है। तो सर, क्या इसके लिए वो जिम्मेदार नहीं है वह पत्रकार जो महंगा और आडंबरपूर्ण जीवन जी रहे हैं, सादगी वाले अपने उस पुराने दौर के पत्रकारों को छोड़कर?
बहुत ही बढ़िया, आपका नाम बताइए।
बहुत बढ़िया सवाल।
पूर्वा सिंह राठौड़।
पूर्वा सिंह जी राठौर, आप भी पत्रकारिता के विद्यार्थी हैं?
नहीं सर।
बहुत अच्छा सवाल है और इसके ऊपर कई सेमिनार और सम्मेलन हुए हैं और मैं इसका उत्तर देता हूं। मैं आपसे यह कहना चाहता हूं कि जब हमने अकबर इलाहाबादी के शेर के साथ पत्रकारिता शुरू की थी ना कि खेचो न कमानो को न तीर निकालो और जब तोप मुकाबिल हो तो अखबार निकालो, उस जमाने में खादी का कुर्ता पहनकर झोला लेकर देश की आज़ादी के लिए लड़ने वाले पत्रकार थे, जिसमें गणेश शंकर विद्यार्थी से लेकर खुद गांधी जी और लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक शामिल थे। और वहां से लेकर एक पूरी पीढ़ी जिसने आज़ाद भारत में आंख खोली थी लेकिन गुलामी का दौर देखा था, और उसी में इसी शहर के, इसी मालव माटी के आदरणीय रज्जू बाबू राजेंद्र माथुर जी से लेकर राहुल बारपुते से लेकर रणवीर सक्सेना से लेकर प्रभाष जोशी से लेकर एसपी सिंह तक सब लोग शामिल थे। लेकिन उस पीढ़ी के बाद जब प्रोफेशनल यानी पत्रकारिता का दौर आया तो उसमें चीजें तेजी से बदली। उसमें मेरा एक सवाल है, ठीक बात है कि पत्रकारिता एक बहुत अलग माध्यम है, पत्रकारिता को लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा गया है, पत्रकारिता दायित्वों से चलती है, पत्रकारिता मिशन मोड में प्रारंभ हुई थी। लेकिन मुझे ये बताइए कि जो पत्रकार होते हैं वो क्या धरती पर स्वर्ग से ईश्वर द्वारा सीधे पैराशूट से लैंड किए गए गए ऐसे प्राणी हैं जो समाज में आसपास चल रहा है उससे प्रभावित नहीं हो? आप क्या चाहती हैं कि आपके बगल में आईटी प्रोफेशनल या बैंक का प्रोफेशनल या किसी कॉर्पोरेट कंपनी में ऊंची तनख्वाह पाने वाला व्यक्ति अपने घर में कार रख ले, अपने बच्चों को अच्छे स्कूल में पढ़ा दे और सूखी रोटी खाकर पत्रकार पत्रकारिता करता रहे? उसको क्यों अच्छा जीवन जीने का अधिकार नहीं होना चाहिए? आप जब किसी अच्छे महंगे, मैं कंपनी का नाम वैसे नहीं लेना पसंद करता हूं, लेकिन आप जब किसी एरो पर या किसी वुडलैंड पर जाकर दो हजार रुपए का जूता खरीदते हैं तब मोल भाव क्यों नहीं करते हैं? और जब अखबार बारह रुपए का हो जाता है कवर प्राइस तो क्यों दो रुपए का चाहते हैं? और उसके साथ अचार चटनी और पापड़ क्यों चाहते हैं? क्यों सारा त्याग और परिश्रम आपको पत्रकारिता के कोटे में ही डालना चाहिए?
एक एक ये ये थोड़ा सा आ, स,
और नहीं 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 नहीं, मैं एक मिनट, हो सकता है इसमें विरोध के स्वर उठें, लेकिन मैं एक पत्रकार के नाते आपसे ये कहना चाहता हूं कि अगर आप जो चीज ले रहे हैं, मेरे को दुनिया का अगर साबुन भी पांच रुपए का बिक रहा है तो वो साढ़े चार रुपए में ही फैक्ट्री में बन रहा होगा, लेकिन अखबार अगर अपनी press में छप रहा है पच्चीस रुपए में तो उसको दो रुपए में क्यों बेचा जाना चाहिए?
नहीं ठीक है ये।
हम सहमत नहीं।
नहीं एक एक एक, एक आप कुछ कह लीजिए तो मैं अपनी बात कहता हूँ।
क्यों बेचा जाना चाहिए दो रुपए में?
देखो भाई जयदीप, हम तुमसे सहमत नहीं है, ठीक है? अब इसलिए क्यों नहीं है हम बताते हैं। बोल रहे हैं कि सूखा रोटी क्यों क्यों खाए पत्रकार? भैया सूखी रोटी मत खाओ, लेकिन सारा दिन तुम ब्रेड बटर मक्खन खा रहे हो और वो भी किसी और के पैसे से, वो कहाँ का सही है? अगर हम लोग मक्खन वाले जर्नलिस्ट बन रहे होते तो ये देश आज़ाद नहीं हुआ होता। गांधी जी ने जब पत्रकारिता शुरू की तो उन्होंने क्या कहा था? मैं अपनी अखबार के लिए विज्ञापन नहीं लूंगा। अगर विज्ञापन सही पत्रकारिता चल रही होती तो भाई हम और आप आज़ाद देश में नहीं बैठे होते। आज़ादी के लिए जो कीमत चुकाई गई थी वो, एक मिनट एक मिनट अभी बोलने दो, और जेल में बैठकर गांधी जी उस सूखे कमरे में बैठकर वो सूखी पत्रकारिता जो कर रहे थे, हम हुए आज़ाद। अब आई आज की पत्रकारिता। अगर तो जर्नलिज्म के बच्चे हैं, उन्हें एक डेफिनेशन जो शुरू में दी जाती थी वो ये थी, mission minus money is equal to journalism. अब क्या है, commission plus money is equal to journalism. अगर यही करना तो भाई दुकान खोलो, जर्नलिज्म में क्यों आ रहे हो? जर्नलिज्म में अगर आना है तो ये तो मानना होगा आप मेहनत के लिए तैयार हो, आपका वैल्यू सिस्टम स्ट्रांग हो, आप सच को सच दिखाने और सच को सच की तरह बोलने के लिए तैयार हो और सारा दिन मक्खन खाने की आदत आपको ना हो। ये स्पा जर्नलिज्म नहीं है, ये मेहनत वाली जर्नलिज्म है। अरे भाई अच्छी कार रखो, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी सैलरी से करो वो भी दिक्कत नहीं है, लेकिन मंत्री जी को फोन करके ये बोलो कि तुम्हारी ये खबर कर रहे हैं और कार
बड़ी बहुत कठिन वर्तिका
नहीं नहीं, अच्छी बात है, आने दीजिए, आप भी बोल लीजिएगा, मैं
भिजवा दो, तो भैया उस
नहीं, दरअसल
इसके बाद बोलूंगा।
जर्नलिज्म से जयदीप मैं बिल्कुल भी समर्थ नहीं
अब इशारा आ रहा है कि
नहीं नहीं, मैं
हूँ, मेरा समर्थन उस जर्नलिज्म के साथ नहीं है।
ठीक है, अच्छी बात है, मैं जवाब दूंगा, आप भी बोल लीजिए। आप बोलना चाहते हैं इस पे कुछ या मैं बोल दूं?
नहीं, मैं मैं सिर्फ इतना कह रहा हूं, दरअसल ये इसके बीच का मसला है और मैं चूंकि मुझे इशारा आ गया है कि सत्र समाप्त हो रहा है, समय नहीं है, तो मैं बस एक ही बात कहूंगा।
एक तो जब भी कोई असली बात होने वाली होती है तब चैनल में भी समय खत्म हो जाता है और मंच पर भी।
<laughs> नहीं नहीं, हम हम थोड़ा सा समय का अतिक्रमण करेंगे, थोड़ा
जैसे ही बात शुरू होगी तभी खत्म हो जाएगा।
नहीं नहीं, लेकिन मैं सिर्फ ये कह रहा हूं, आपका सवाल बहुत अच्छा है, मैं उसको दूसरी तरह से कहता हूं, एक लाइन में सिर्फ कहता हूं, जब एडिटर मैनेजिंग एडिटर हो गया ना, खबरों को जब जो खबर आती थी उसकी बजाय कंटेंट क्रिएट होने लगा ना, तो सारी मुश्किल वहां से आई।
सा।
उसका अलग सत्र करें क्योंकि बहुत गंभीर विषय है, लंबा है, लेकिन निश्चित तौर पर पत्रकार को अगर किसी बड़ी कंपनी के, मल्टीनेशनल कंपनी के सीईओ से पे पैकेज में मुकाबला करना है तो उसको पत्रकार नहीं बनना चाहिए।
बहुत अच्छी बात आप दोनों ने कही, और ऐसे विमर्श अलग से भी बहुत सारे हुए हैं, और उसमें वर्तिका जी और हर्षवर्धन जी चूंकि बहुत जुनूनी पत्रकार हैं, वो बहुत अच्छे से और शिद्दत से अपनी बात रखते हैं और उसका समर्थन और तायीद आपने अपनी तालियों से की और करना भी चाहिए। मैं सिर्फ यहाँ पर एक बात कहूंगा, समय की मर्यादा है उसका ध्यान रखते हुए, हम ऐसे विमर्श में हमेशा वर्तिका जी और हर्षवर्धन जी दो बातों को आपस में मिला देते हैं। हम उन कमीशन खोर पत्रकारों का जिन्होंने पैसा लेकर खबरें छापी हैं उसका समर्थन इस मंच से नहीं कर रहे हैं, जिनको अपनी तनख्वाह के अलावा नेताजी और मंत्री जी को फोन लगाकर पैसा चाहिए उनका समर्थन नहीं कर रहे हैं। लेकिन आपको लगता है कि महंगाई पूरे समाज के लिए बढ़ी है और केवल पत्रकार के नहीं लिए नहीं बढ़ी है और उसको पंद्रह रुपए की चाय अभी भी दो रुपए में मिल रही है, तो आप बहुत भ्रम की दुनिया में जी रहे हैं। आपको लगता है कि मेरी पूरी पढ़ाई केंद्रीय विद्यालय से पांच रुपए महीने के स्कूल में हो गई है और मैंने अपनी जिंदगी में अपने कपड़े, जूते, किताबों पर जितना खर्च किया है उससे ज्यादा पैसा मुझे सिर्फ नर्सरी में अपनी बच्ची की पढ़ाई के लिए देना पड़ा है। तो ये समय मेरे लिए नहीं बदला लेकिन सबके लिए बदला।
सर, सर ये, ये अब, ये अब
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, मैं कमीशन की पत्रकारिता का किसी भी हाल में समर्थन नहीं कर रहा हूं, मैं भ्रष्ट पत्रकारों का समर्थन नहीं कर रहा हूं, लेकिन आप अगर सोचती हैं कि पत्रकार के लिए महंगाई नहीं बढ़ी है लेकिन दुनिया के लिए महंगाई बढ़ गई है, तो इस भ्रम की दुनिया में आप जी रही हैं।
नहीं नहीं बिल्कुल बड़ी है, बिल्कुल।
अगर ये दर्शक जो ताली बजा रहे हैं वो इस बात का समर्थन कर रहे हैं कि हम तो दो रुपए में खरीदेंगे और तुम झोला टांग के घूमो, तो मैं इन दर्शकों से समर्थन नहीं
नहीं नहीं, मैं भी उसका
अभी भी
करूंगा।
पक्षधर नहीं हूं, मैं
अभी भी मैं बात से सहमत नहीं हूँ। सुनिए
तो ये दो मिक्स हो
ये,
सुनिए, ना ना ना
जाती है बातें, और
ये पक्षधर में नहीं
ना ना ना।
इन बातों को मैं मिक्स नहीं होने दूंगा।
हूं।
अच्छा,
आप कह रहे हैं कि गोदी में मीडिया बैठ गया, आपको टीवी चैनल के, मैं अमर उजाला पर 25 लेख रोज ऐसे छापता हूं जो पैसे देके पढ़े जाते हैं, और
नहीं नहीं, अब इस मैं, मैं इसको
अभी भी सहमत
2000 लेख ऐसे
देखिए, मुझे,
नहीं है।
होते हैं जो फ्री, आप पैसे देके लेख पढ़िए ना।
मुझे बिल्कुल, बिल्कुल इजाजत नहीं है।
अगर आप 2000 का जूता खरीद सकते हैं तो 10 रुपए का अखबार भी खरीद लीजिए।
मैं, मैं
इंदौर वाले इंदौरी को ज्यादा जगह दे रहे हैं।
नहीं नहीं, अब, अब ये, अब ये जो है, मैं जिसको कहते हैं ना कि अपने अधिकार का पूरा दुरुपयोग करते हुए यहीं पर रोक रहा हूं, क्योंकि मुझे इशारा मिल रहा है कि सत्र का समय समाप्त हो गया है और सचमुच ये सत्र बहुत चर्चा हुई और ऐसे सत्रों में मुश्किल
<laughs> अब हमारी बात सुनिए, देखिए ऐसा है।
एक सवाल बचा है।
होती है कि समाप्त करना मुश्किल
नहीं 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 नहीं, नहीं अभी एक
हेलो,
होता है। आप
बात है,
एक सवाल,
सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
देखिए कोई ये नहीं कह रहा, कोई कोई एक मिनट, एक मिनट, नहीं नहीं नहीं, कोई ये नहीं कह रहा
और देखिए अब इसके बाद अब उठना ही पड़ेगा, जरूरी है। धन्यवाद आपका, बहुत धन्यवाद। बस मैं
एक सवाल, एक सवाल, एक
पंद्रह
ये कहूंगा
सवाल।
रुपए तो मिले, लेकिन
पूछ लो, पूछ
इस पे सब सहमत
ऐसा ना हो
लो।
हुए कि गोदी मीडिया शब्द ठीक
कि वो बटर जर्नलिज्म।
आप लोग मतलब एज ए स्टूडेंट जर्नलिज्म की, आपने कहा गोदी मीडिया, एक मतलब पिक्चर मैं भूल गई, लेकिन
नहीं है। धन्यवाद।
हम लोग ये चाहेंगे।
था कि मेरा बाप चोर है, ये हाथ पर लिख दिया गया।
हेलो,
ऐसे ही मीडिया के हाथ पर लिख दिया गया, सर पर लिख दिया गया कि वो गोदी मीडिया है। आप लोग वरिष्ठ थे, पहले आप लोगों ने इस पर इसी तरीके से आपत्ति क्यों नहीं उठाई? पहला क्वेश्चन। दूसरा, अब इसको इरेज करने के लिए क्या करना चाहिए? क्योंकि आप कहीं भी जाएं, व्यक्ति बोलता है गोदी मीडिया है।
ये, ये चलिए हमारा अगला सेशन हो रहा है, ये अपने आलेखों में करेंगे।
मैं, मैं उठते उठते एक बात कह देता हूं, ये इस मंच पर भी विषय इसलिए आया कि हम इसको छुपाना नहीं चाहते, तो हमने कहीं नहीं छुपाया। आगे यही होगा कि इस तरह के विमर्श ज्यादा होंगे, और जो पत्रकार यहाँ पर बैठे थे और समर्थन कर रहे थे और जो पत्रकारिता के विद्यार्थी भी हैं, उनसे मैं यही कहना चाहता हूं कि अपनी पत्रकारिता जुनून से और शिद्दत से कीजिए, और आपको अगर अच्छी पत्रकारिता करनी है तो अच्छा जीवन जीने का भी हक है।
मैं।
दर्शकों को उसके लिए पैसे देना चाहिए, आपको और भी अच्छी पत्रकारिता देंगे।
मैं हेलो,
और एक आखिरी शब्द जिस पर एक अलग सत्र अगले Lit Chowk में रखेंगे, धरा निखिल प्लीज सुन लीजिए, एक Lit Chowk होगा जिसमें मैं रॉबिनहुड पत्रकारिता की बात करूंगा।
हो गया।
हम इन धन्ना सेठों से पैसा लेंगे और आपको अच्छी खबरें देंगे, चिंता मत कीजिए।
बहुत बहुत शुक्रिया तीनों का।